अस्सलाम वालेकुम टू ऑल my viewers. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। सो व्यूअर्स, आइए चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। आज हम लोग डिस्कस करेंगे Max Wertheimer के phi phenomenon आइडिया को, जो कि Gestalt Psychology का एक पार्ट है। अगर आप लोग Gestalt Psychology को ओवरऑल समझना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से Gestalt Psychology को जाकर स्टडी कर सकते हो। सबसे पहले थोड़ी सी Max Wertheimer की बात कर लेते हैं कि Max Wertheimer था कौन। तो ये एक ऑस्ट्रो हंगेरियन बोर्न साइकोलॉजिस्ट थे। इसके अलावा इन्हें Gestalt Psychology का फाउंडर कंसीडर किया जाता है। इन्होंने ह्यूमन माइंड और बिहेवियर को एज आ होल देखने की बात की थी कि हमें ह्यूमन माइंड और बिहेवियर को एज आ होल देखना चाहिए रदर देन इट्स स्ट्रक्चर और पार्ट। इसके अलावा जो इनका सबसे ज़्यादा काम था वो था परसेप्शन, लर्निंग एंड थिंकिंग में। मेन चीज़ जो इन्होंने 1912 में phi phenomenon डिस्कवर किया था। अब हम लोग बात करते हैं phi phenomenon की, इसे Phi-Phenomenon भी कहते हैं। अब phi phenomenon या Phi-Phenomenon हमारा एक ऐसा optical illusion होता है जिसमें हम लोग इमोबाइल ऑब्जेक्ट्स यानी कि किसी भी मोशनलेस ऑब्जेक्ट में या मोशनलेस इमेज में रैपिडली तेज़ी से एक सीक्वेंस में कंटिन्यूस मूवमेंट फील कर रहे होते हैं, जबकि ऐसा होता नहीं है। ये सिर्फ हम एक optical illusion की वजह से परसीव कर रहे होते हैं, यानी हमें किसी भी एक मोशनलेस ऑब्जेक्ट या इमेज में आ, उसमें एक मूवमेंट फील हो रही होती है, जबकि वो चीज़ स्टिल होती है, बस हमें ऐसा लगता है कि वो चीज़ मूव कर रही है। फॉर एग्जांपल के आप लोगों ने डिफरेंट फंक्शंस पर या रेस्टोरेंट में ऐसी स्ट्रिप लाइट्स देखी होगी जो कि डेकोरेशन के लिए यूज़ होती है, जिसमें एक लाइट ऑफ होती है तो रैपिडली दूसरी ऑन हो जाती है। इस तरह जब वो fixed lights continuous on and off हो रही होती है एक सीक्वेंस में, तो हमारे optical illusion की वजह से हम लोग ऐसा परसीव करते हैं कि ये लाइट्स मूव कर रही है, जबकि ऐसा नहीं होता। यही एक phi phenomenon का ConcePts है। अब अगर हम लोग optical illusion की बात करें तो ऑप्टिकल यानी रिलेटेड टू साइट और इल्यूजन हमारा मिसपरसेप्शन, हमारा डिल्यूजन, और optical illusion मतलब something that deceives the eyes, ऐसी चीज़ जो कि हमारी नज़रों को धोखा दे। अब optical illusion को जो है विजुअल इल्यूजन भी कहते हैं, और ये इल्यूजन हमारे एक विजुअल सिस्टम की वजह से कॉज होता है जो कि बज़ाहिर हमें रियलिटी से डिफरेंट दिखाई देता है।
अब आप इस पिक्चर को देखें तो ये पिक्चर है तो स्टिल, लेकिन अगर आप लोग इस पिक्चर पे कुछ सेकंड्स के लिए फोकस करें तो आप लोग को इस पिक्चर के अंदर एक मोशन नज़र आएगी। ये मोशन क्यों? ये हमारे एक मिसपरसेप्शन की वजह से है, क्योंकि हमारा जो एक optical illusion है वो हमारी आइज़ को डिसीव करता है, हमारी आंखों को धोखा देता है। तो ये भी हमारी नज़र का धोखा है कि हम एक स्टिल पिक्चर के अंदर एक मोशन फील कर रहे हैं। अब अगर आप लोग इस पिक्चर को देखें तो ये पिक्चर भी स्टिल है, इस पिक्चर के अंदर भी कोई मूवमेंट, कोई मोशन नहीं है। लेकिन अगर आप लोग इसको कुछ सेकंड के लिए फोकस करें तो आपके एक मिसपरसेप्शन, एक इल्यूजन की वजह से जो है आपको इसके अंदर मोशन नज़र आएगी। आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज ये सर्कल्स जो है मूव करते हुए दिखाई देंगे, जबकि रियलिटी में ऐसा नहीं है, क्योंकि ये हमारा एक optical illusion है, हमारी एक नज़र का धोखा है। तो ये था हमारा आज का topic. So viewers, I hope that you all understand today's lecture. अगर फिर भी कोई एम्बिग्यूटी हो तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए and please don't forget to like, subscribe and share my videos. Keep supporting me. तब तक के लिए good bye, take care and अल्लाह हाफिज़।